सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक सस्ते और अच्छे एंटीबायोटिक के बारे में। दोस्तों, ये एंटीबायोटिक आपको ईज़िली हर चट्टी चौराहे पे जो प्रैक्टिस करने वाले होते हैं वो इस एंटीबायोटिक का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि दोस्तों ये एंटीबायोटिक अच्छा काम करता है और इसकी प्राइस भी काफ़ी कम होती है, जिससे पेशेंट को ज़्यादा पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। दोस्तों, वो एंटीबायोटिक है जे जेनका GENKA Injection को दोस्तों कैडिला कंपनी बनाती है और ये 10 एम एल के वायल पैक में आता है, जिसकी प्राइस की बात करें तो ये लगभग आपको 20 रुपये में ईज़िली हर किसी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें Gentamicin Sulphate Injection 40 mg प्रति एमएल में देखने को मिलता है। दोस्तों, जेंटामाइसिन एक ऐसा एंटीबायोटिक है जो कि आज से नहीं, काफ़ी लंबे समय से ये मार्केट में यूज़ आता रहा है और ज़्यादातर doctor इसे प्रिस्क्राइब करते हैं, पेशेंट को लगाते हैं, रिज़ल्ट भी अच्छा मिलता है और ज़्यादा पैसे पेशेंट को खर्च करना भी नहीं पड़ता। दोस्तों, जेंटामाइसिन इंजेक्शन हम आईवी और आईएम दोनों कंडीशन में अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि इसे हम इंटरवेंस में भी दे सकते हैं और इंटरमस्कुलर यानी कि मांस में भी लगा सकते हैं। दोस्तों, इसके बेनिफिट की बात करें तो इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल फीवर, खांसी की समस्या को दूर करने के साथ साथ अगर किसी को स्किन इन्फेक्शन होता है, यानी कि स्किन पे दाने वगैरह हैं, इच, इचिंग की समस्या होती है, या फिर आ, स्किन पे कोई फोड़ा फुंसी है, कोई एक्सीडेंटल चोट है जो कि जल्दी ठीक नहीं हो रहा है, तो दोस्तों उन कंडीशन में भी जेंटामाइसिन इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत से doctor ऑपरेशन के बाद भी इस एंटीबायोटिक को लगवाते हैं, या फिर दोस्तों इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल यूरिन इन्फेक्शन में भी किया जा सकता है और तमाम तरह के समस्या को दूर करने के लिए इस एंटीबायोटिक का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। दोस्तों, 10 एम एल का वायल में करीब एडल्ट जो डोज बनती हैं, पाँच डोजें बनती हैं और बच्चों में इसका जो जो डोज बनेगा सात से दस डोज आसानी से बन जाता है और ये सिर्फ आपको बीस रुपये का पड़ता है। doctor इसे अपने नियमानुसार इसके चार्ज यानी कि फ़ीस लेते हैं। कोई एक एडल्ट जो डोज होता है दो एमएल का, कोई दो एमएल लगा के बड़े लोगों में तीस रुपये या फिर चालीस रुपये या पचास रुपये तक लोग लेते हैं। और दोस्तों ये मल्टी डोज का इंजेक्शन है, यानी कि इसमें टेन फाइव डोज बन जाते हैं। इसका टू एमएल का एम्पुल भी आता है और ये काफ़ी अच्छा काम करता है, जैसे मैंने जो समस्या बताई उसमें। दोस्तों इसे हम रोज़ाना एक बार दिन भर में लगवा सकते हैं और इसे कंटिन्यू पाँच से सात दिन या फिर दस दिन भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है किसी तरह की समस्या को दूर करने के लिए। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट निम्न देखे गए हैं, जिनको जेंटामाइसिन साल्ट सूट नहीं करता, उन्हें इचिंग की समस्या होना, स्किन का रेड हो जाना, स्किन पे ददोरे पड़ जाना, घबराहट होना, मुंह सूखना या फिर चक्कर आना। दोस्तों इस तरह के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि सभी को नहीं होता। तो यह था दोस्तों GENKA Injection के बारे में सब कुछ। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें। दोस्तों इस इंजेक्शन को बड़े हों, बड़ों में महिला या पुरुष दोनों को लगाया जा, लगाया जा सकता है। साथ ही दोस्तों इस इंजेक्शन को आ, जैसे कि सात या आठ महीने से ऊपर के बच्चों में भी लगाया जा सकता है। अच्छा काम करता है किसी तरह की समस्या को दूर करने के लिए। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। आपके मन में अभी भी कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।